हेलो एवरीवन, मैं अमित ठाकुर और आज की इस वीडियो में हम gst return filing के बारे में समझेंगे पूरा कि GST return के कितने फॉर्म्स होते हैं, कौन से फॉर्म कब फाइल करने होते हैं, कौन सी रिटर्न में आपको कौन सी डिटेल्स प्रोवाइड करनी होती है, ये सारी डिटेल्स हम समझेंगे। तो अब मैं प्रोसेस स्टार्ट करता हूँ, आप लोगों को बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आप भी अपना जीएसटी का पोर्टल लॉगिन कर लीजिए। जिन जिन का जीएसटी का अप्रूवल आ गया होगा उन सभी ने अपना यूज़र आईडी पासवर्ड भी क्रिएट कर लिया होगा। नहीं किया क्रिएट कैसे करते हैं तो ये जानना है तो आई बटन पर क्लिक कीजिए, उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, वो देख के आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप पास कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आएगा। इस डैशबोर्ड पे आपको इस तरह से कुछ डिटेल्स दिखाई देगी आपकी रिटर्न फाइलिंग्स वगैरह के लिए। और यहीं से हमें ये देखिए, जैसे कि मार्च की रिटर्न पे हमें दिखा रहा है, मार्च की रिटर्न दिखा रहा है। अब अभी हमारी फाइल नहीं हुई है, ड्यू डेट हमारी ग्यारह चार है, इसकी बीस चार है। तो ये सारी चीज़ें हम समझते हैं कैसे हमें रिटर्न फाइलिंग का प्रोसेस होता है, कैसे क्या करना होता है। तो लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पर रिटर्न डैशबोर्ड पे क्लिक कर लेना है। रिटर्न डैशबोर्ड पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आपसे आपका फाइनेंशियल सेलेक्ट करने को बोलेगा। तो अभी हम क्या है इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर की रिटर्न फाइल करेंगे, क्योंकि अभी जो मंथ गया है हमारा मार्च गया है। जीएसटी में हमेशा याद रखना है, जब जो मंथ बीत जाए उसके बाद हम, जैसे अभी हमारा मार्च बीता है तो अप्रैल में हम मार्च की रिटर्न फाइल करेंगे। तो हमारा जो मार्च बीता है वो कौन से फाइनेंशियल में बीता है, इक्कीस बाईस में बीता है। तो हम यहाँ पे इक्कीस बाईस सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्वार्टर, तो अभी हमें मार्च की रिटर्न फाइल करनी है, तो हमने जैन टू मार्च सेलेक्ट किया। यहाँ से मंथ सेलेक्ट कर लो, हो सकता है आपकी पिछली रिटर्न भी पेंडिंग हो तो आप पिछली सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी मेरे केस में मार्च है तो मैं मार्च सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मार्च सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं सर्च करूँगा। सर्च करते के साथ ये देखिए मेरे पास ये सारे रिटर्न्स के फॉर्म आ गए। जिन रिटर्न्स को आपको हर महीने फाइल करना होता है वो ये सारे फॉर्म्स होते हैं। तो इन फॉर्म्स की नॉलेज होनी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अभी ये सारे फॉर्म जो है ये रेगुलर स्कीम जिन्होंने ले रखा है जीएसटी में उन लोगों के केसेस में आता है, और 90% लोग जीएसटी में रेगुलर स्कीम में ही जाते हैं। तो इसलिए पहले मैं रेगुलर वाले का बता रहा हूँ। कंपोजिट टैक्स पेयर भी जो होते हैं उनके लिए एक सिंपल सा फॉर्म होता है, उसका भी मैं अभी बता दूंगा। पहले रेगुलर का समझाता हूँ फिर कंपोजिट। तो देखिए, जब भी आप जीएसटी में रजिस्टर्ड हो जाते हैं, रजिस्टर होने के बाद अगर आप रेगुलर टैक्स पेयर है तो आपको इन रिटर्न्स, ये जो फॉर्म होते हैं ये फॉर्म आपको हर महीने फाइल करने होते हैं। पहला हो जाता है हमारा GSTR-1, दूसरा GSTR-2A, GSTR-2B and GSTR-3B। ये आपके फॉर्म होते हैं। इनमें से दो फॉर्म आपको फाइल करने होते हैं। दो क्या होते हैं, ये कि स्टेटमेंट्स होती है, इनको आपको फाइल नहीं करना, ये स्टेटमेंट होती है। और लेकिन GSTR-1 और 3B आपको हर महीने फाइल करना होता है। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं GSTR-1 की। GSTR-1 जो फॉर्म होता है इसमें हमें कौन सी डिटेल प्रोवाइड करनी होती है और ये किस तारीख तक आपको फाइल करना होता है। तो GSTR-1 जो फॉर्म होता है हमारा, जिस इसमें हमें अपने सेल्स की डिटेल प्रोवाइड करनी होती है, जितनी भी हमने सेल की है वो सारी डिटेल्स हमें इसमें प्रोवाइड करनी होती है। और ये रिटर्न कब आपको प्रोवाइड करनी होती है, हर महीने की 11 तारीख से पहले पहले। जैसे कि मान लीजिए मार्च बीता, मार्च बीतने के बाद अप्रैल में आपको 11 तारीख से पहले पहले मार्च मंथ की जितनी भी आपकी सेल है उन सब की डिटेल आपको GSTR-1 के थ्रू फाइल करनी होती है। अगर आप 11 तारीख के बाद इसको फाइल करते हैं तो आपके ऊपर इसमें लेट फीस चार्ज की जाती है बीस रुपये से लेके पचास रुपये तक पर डे। यहाँ पे लेट फीस भी जो लगती है बीस रुपये से लेके पचास रुपये तक पर डे लगती है। तो इसका ध्यान रखें, रिटर्न फाइलिंग करनी बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों के माइंड में ये कॉन्सेप्ट रहता है कि मैंने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन ले लिया है, मेरा अप्रूव हो गया है, बट मेरा अभी बिजनेस स्टार्ट नहीं हुआ है, मैंने कोई सेल परचेज स्टार्ट नहीं किया, तो मैं रिटर्न फाइल नहीं भी करूँगा तो मेरा चलेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये एक गलत फहमी है। आपको हर महीने अपनी जीएसटी की रिटर्न फाइलिंग करनी ज़रूरी है time to time due date पे। तो GSTR-1 आप समझ गए। GSTR-1 में जो है आपको अपने सेल की समरी देनी होती है। सेल की समरी ये देखिए, बहुत सारे डॉक्यूमेंट, ये सारी डिटेल्स देनी होती है सेल की, B to B, B to C, export invoice, B to C, ये सारे आपको अपने GSTR-1 में सबमिट करना होता है। अभी हम रिटर्न फाइल करके भी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी ये हमारी वीडियो है, मैं जिसमें आपको सिर्फ रिटर्न समझा रहा हूँ। GSTR-2A क्या होता है, एक तो ये ऑटो ड्राफ्टेड होता है, इसमें आपको फाइल नहीं करना होता, इसमें आपके पास डाटा शो करता है। और डाटा कौन सा शो करता है, जो आपने कहीं से भी कुछ भी परचेजिंग की है वो सारा डाटा आपको GSTR-2A में दिखता है। अब ये मैं आपको थोड़ा डिटेल्स में समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने कुछ सेल किया हुआ है, तो आप क्या करते हैं, वो सारी सेल की डिटेल्स अपने GSTR-1 में फाइल करते हैं। आपने जो GSTR-1 में डाटा फिलअप किया वो सारा किन लोगों को शो, किन लोगों को GSTR-2A में शो करेगा, जिन लोगों ने आपसे परचेजिंग की है। इसी तरह से आपने जिन लोगों से परचेजिंग की है उन लोगों का जो भी डाटा होगा वो सारा GSTR-2A में शो करेगा। ये ओवरऑल मतलब कहने का मतलब ये है, जो भी आप परचेजिंग करते हैं मार्केट से और जब सामने वाली पार्टी अपनी रिटर्न फाइल कर देती है, जीएसटी पोर्टल पे अपने बिल्स अपडेट कर देती है, तो वो सारा डाटा आपको क्या है GSTR-2A में दिखता है। ये हो जाता है आपका auto drafted GSTR-2A। अब इसमें GSTR-2B, GSTR-2B क्या है, GSTR-2B भी सेम 2A के जैसे, जैसे 2A है वैसे ही 2B है। इसमें भी जितनी भी आप परचेजिंग करते हैं मार्केट से वो सारी परचेजिंग यहाँ पे शो करती है। बट ये आपको ये बताता है कि आपको एग्जैक्ट आईटीसी कितना क्लेम करना है। मतलब आपने कुछ मार्केट से प्रोडक्ट खरीदा, प्रोडक्ट खरीदते समय उस पर आपने जिससे भी खरीदा उसको टैक्स भी पे किया, जो भी उस प्रोडक्ट पे टैक्स था, और उसका जो आपने टैक्स पे किया है उस पर्सन को, वो टैक्स क्लेम करने के लिए आपको ये टू भी बताएगा कि आप कितना टैक्स क्लेम करने के लिए एलिजिबल है। तो देखिए डिटेल में समझते हैं इसको, थोड़ा एग्जांपल के तौर पे समझते हैं। आपने जो परचेजिंग है 15 लोगों से की, 15 लोगों में से क्या हुआ, 13 लोगों ने तो अपनी रिटर्न फाइल कर दी, 2 सप्लायर ने अपनी अभी तक रिटर्न फाइल नहीं की। तो जो वो 13 लोगों का डाटा है, उन 13 लोगों ने क्या किया, अपनी GSTR-1 file की, और उनके GSTR-1 से क्या हुआ, आपके GSTR-2A में वो सारा ऑटो ड्राफ्टेड डाटा आ जाएगा कि आपने इन लोगों से परचेजिंग की है। तो उन 13 लोगों का इनवॉइस आपको आपके GSTR-2A में दिख रहा है। लेकिन GSTR-2A में आपको 13 का इनवॉइस दिख रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने उन सबका आईटीसी क्लेम कर लिया। आईटीसी का मतलब वही होता है टैक्स, जो आप कुछ भी परचेज करते समय किसी से को टैक्स पे करते हैं उसको हम आईटीसी कहते हैं, इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो यहाँ पे आपको 13 लोगों का दिख रहा है। लेकिन जब आप अपनी GSTR-2B में गए, जो हमें ये बताती है कि हमें अपना आईटीसी कितना क्लेम करना है, जो हमें बताती है हमारी GSTR-2B, तो वहाँ पे जो है हमें सिर्फ हमारे दस बिल शो कर रहे हैं। मतलब पहले मैंने तो पंद्रह लोगों से परचेजिंग की, पंद्रह से में से अभी तक तेरह लोगों ने सिर्फ अपनी रिटर्न फाइल की है, तो उन तेरह के बिल दिखा रहा है। अब जब मैं टू बी में गया तो टू बी में मेरे को सिर्फ दस बिल शो कर रहा है। तो अब ये दस बिल क्यों शो कर रहा है मुझे, अब ये मैं आपको समझाता हूँ। ये दस बिल आपको इसलिए शो कर रहा है क्योंकि ये जो दस लोग हैं, इन लोगों ने क्या किया है, अपनी GSTR-1 एकदम टाइम से जो ग्यारह तारीख ड्यू डेट होती है, इस डेट पे इन लोगों ने अपनी GSTR-1 file कर दी, इसलिए आपको इनके जो invoices है यहाँ पे दस इनवॉइस आपको टाइम टू टाइम शो कर रहे हैं। बाकी के जो आपके पांच सप्लायर है, पांच में से दो ने तो रिटर्न ही फाइल नहीं की और तीन ने जो रिटर्न फाइल की उन्होंने अपनी ड्यू डेट के बाद रिटर्न फाइल की। तो जो भी आपका सप्लायर अपनी ड्यू डेट के बाद रिटर्न फाइल करेगा उसका आईटीसी आप क्लेम करने के लिए नेक्स्ट मंथ में एलिजिबल होंगे। जो करंट मंथ है उसमें आप उसका आईटीसी क्लेम नहीं कर पाएंगे। तो सेम एप्लीकेबल आपके ऊपर भी होता है, आप भी अपनी रिटर्न जो है GSTR-1, GSTR-3B वगैरह सारी टाइम से फाइल करें ताकि आपसे जो परचेज कर रहे प्रोडक्ट वो लोग भी टाइम से उनको उनका टैक्स का क्लेम मिल सके, ताकि वो आपके साथ लॉन्ग टाइम तक बिजनेस करे और आपकी जो वैल्यू है अच्छी बनी रहे, कि आपकी कंपनी की वैल्यू दिखे कि ये कंपनी टाइमली अपने कंप्लाइंसेस को पूरा करती है। GSTR-1, GSTR-2A and 2B समझ गया। GSTR-1 में हम अपने सारे सेल्स का डाटा एंटर करते हैं। कब करना होता है हमें, ग्यारह तारीख से पहले पहले। टू ए हमारा ऑटो ड्राफ्टेड होता है, इसमें सारे हमारे सप्लाई हम जिनसे भी हमने परचेजिंग की है उनके invoices दिखाता है। टू बी ये बताता है हमें कि हमें कितना टैक्स क्लेम करने के लिए इस मंथ में हम एलिजिबल है, वो हमारा टू बी बताता है। अब यहाँ पे ये जो हमारा एक फॉर्म और है GSTR-2B quarterly, तो यहाँ पे क्वार्टरली अगर हमें स्टेटमेंट देखना है कि क्वार्टरली हम अपना रिकनसाइल कर रहे हैं, मैच कर रहे हैं कि हमने टोटल पूरे क्वार्टर में कितना आईटीसी क्लेम किया, कितने के लिए एलिजिबल है, तो आप यहाँ से व्यू करके अपना आईटीसी शो देख सकते हैं। अब आगे हमारी GSTR-3B, GSTR-3B थोड़ी इंपॉर्टेंट रिटर्न है। इस रिटर्न के थ्रू हमें अपने टैक्स की पेमेंट या लेट फीस की पेमेंट जो भी हमारी बनती है वो हम इस रिटर्न के थ्रू पे करते हैं। और ये हमें कब फाइल करनी होती है, हर महीने की बीस तारीख से पहले। जैसे हमारा मार्च गया तो अप्रैल में हमें बीस तारीख से पहले पहले ये रिटर्न हमें फाइल करनी मैंडेटरी होती है। और इसमें हम डिटेल्स कौन-कौन सी देते हैं, यहाँ पे हम डिटेल देंगे सारी, जितनी भी हमने आउटवर्ड सप्लाई की, जो भी हमारी सप्लाई हुई है उनकी सारी डिटेल्स हमें देनी होती है। इंटर स्टेट जो भी सप्लाई किया, आईटीसी एलिजिबल, ये वाला जो आईटीसी एलिजिबल वाला कॉलम है ये आपका ऑटो पॉपुलेटेड फिलअप होके आ जाता है सारा। तो यहाँ से आपको अपनी GSTR-3B file करनी होती है। GSTR-3B और वन आपको हर महीने रिटर्न फाइल करनी है। ध्यान रखिए GSTR-1 की डेट जो है आपकी हर महीने की ग्यारह तारीख और थ्री बी की जो डेट है आपकी ड्यू डेट हर महीने की बीस तारीख। इन डेटों पे आपको अपनी रिटर्न्स फाइल करनी होती है। ये तो बात हो गई हमारे जो भी रेगुलर टैक्स पेयर होते हैं उनकी। अब बात कर लेते हैं कंपोजिट टैक्स पेयर जो होते हैं। तो कंपोजिट टैक्स पेयर को जो है क्वार्टरली रिटर्न फाइल करनी होती है। क्वार्टरली रिटर्न होती है जिसको हम कहते हैं C M P zero eight. इसमें हमें कुछ डिटेल नहीं देनी होती, सिंपल सा आपको डिटेल देना है कि आपने कितनी सप्लाई की है, कितनी सेल की है।
जितना भी आपने सेल किया हुआ किया है उसके ऊपर वन परसेंट आपको टैक्स पे करना होता है। वैसे इसके भी टैक्स के तीन स्लैब होते हैं, वन, फाइव एंड सिक्स, लेकिन मैक्सिमम वन परसेंट की कैटेगरी में आते हैं तो आपको वन परसेंट टैक्स पे करना होता है जो भी आपने सेल किए। उस कंपोजिट टैक्स पेयर को कोई डिटेल प्रोवाइड नहीं करनी होती, उनको सिंपल सा जो है डिटेल प्रोवाइड करनी होती है कि उन्होंने कितना सेल किया है, सेल का अमाउंट बताना होता है कि उन्होंने जो भी सेल का अमाउंट किया है उतना, उसके अकॉर्डिंग वन परसेंट का उन्हें अपनी C M P zero one के थ्रू टैक्स का पेमेंट कर देना होता है। बस सिंपल सा इतना होता है कंपोजिट टैक्स पेयर वालों के लिए। इनको जो C M P zero eight file करना होता है, क्वार्टरली करना होता है, मतलब साल में चार बार करना होता है, क्वार्टर में एक बार। और एक रिटर्न होती है इनके C M P zero four जो इन्हें करना होता है एनुअल रिटर्न फाइलिंग। तो बस सी एम पी वालों के लिए बस इतना ही होता है। बाकी रेगुलर वालों के लिए मैंने आपको बता दिया कि रेगुलर स्कीम वालों को कौन कौन सी रिटर्न फाइल करनी होती है। तो ये थी डिटेल्स कि आपको जीएसटी में कौन कौन सी रिटर्न फाइल कर, कौन सी रिटर्न कब फाइल करनी होती है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम एक नील रिटर्न फाइलिंग करके देखेंगे कि मतलब आपका कोई भी बिजनेस नहीं हुआ तो उस केस में आप कैसे अपने नील की रिटर्न फाइलिंग करें। Then nil return filing के बाद अगर आपकी सेल परचेज हुई है तो उसकी रिटर्न कैसे फाइल करें। स्टेप बाय स्टेप एक एक वीडियो हम बनाते जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली क्लास में। नील रिटर्न फाइलिंग करना सीखेंगे हम अगली क्लास में।